Assalamu alaikum dear students, may the creator bless us all. Dear students, today I am going to give you a concept of zero with addition. आज आपको मैं सिखाऊंगी कि किसी भी नंबर के साथ ज़ीरो कैसे ऐड होता है या नहीं होता है। ठीक है बेटा, ध्यान रखिए। पहला पार्ट है वन प्लस ज़ीरो। वन को ज़ीरो के साथ जोड़िए। ठीक है बेटा, ज़ीरो मैं आपको बताऊंगी, ज़ीरो जो है ये कुछ नहीं है, zero is nothing, zero is nothing, zero कुछ भी नहीं है, मीन्स कोई नंबर नहीं है। ठीक है बेटा, ज़ीरो को यहाँ पे वन है तो आपको वन लाइन बनानी है। ठीक है, या आप इसमें लाइन नहीं भी बना सकते हो, ध्यान में रखना। वन, तो ज़ीरो का मतलब है कुछ नहीं, तो आपको भी यहाँ पे कुछ नहीं बनाना है। ठीक है, तो कितने हैं यहाँ पे, उसके बाद आपको चेक, जैसे आप पहले नंबर, पहला नंबर चेक करते थे फिर उतनी लाइंस बनाते थे, दूसरा नंबर चेक करते थे फिर उतनी लाइंस बनाते थे। अब यहाँ पे नंबर वन है, वन है तो आपको वन लाइन बनानी है। ज़ीरो है, ज़ीरो मीन्स नथिंग, ज़ीरो कुछ नहीं होता है, इसका कुछ वैल्यू नहीं है, तो ज़ीरो मीन्स नथिंग, तो आपको यहाँ पे भी कुछ नहीं बनाना है। तो एक ही है तो यही एक आपको लिखना है। ठीक है बेटा, ये मैंने आपको समझाने के लिए यहाँ पे बनाया। अब दूसरा नंबर थ्री प्लस ज़ीरो, तीन को ज़ीरो के साथ जोड़ना है। मैंने अभी भी, अभी इससे पहले आपको बोला ज़ीरो मीन्स कुछ नहीं, तो थ्री के साथ कुछ ऐड ही नहीं करेंगे तो वो कितने बनेंगे, थ्री ही, वो जितने हैं उतने ही रहेंगे, ज़ीरो से इनको कुछ फर्क नहीं पड़ता है। ठीक है, तो अब यहाँ पे है तीसरा पार्ट, ज़ीरो प्लस नाइन, कुछ नहीं को नौ ऐड कीजिए। कुछ नहीं मीन्स आपको कोई भी नंबर नहीं इसके साथ डालना है या ऐड नहीं करना है। यहाँ पे ज़ीरो है, ज़ीरो मीन्स कुछ नहीं, तो नाइन आ जाएगा सीधा नीचे। ठीक है बेटा, ऐसे ही प्रैक्टिस करते रहिए। देखिए वन प्लस ज़ीरो वन ही होता है क्योंकि उसके साथ कुछ ऐड नहीं होगा, zero means nothing. Three plus zero three, तो सीधा थ्री आपको नीचे आंसर लिखना है because zero is nothing. Now here is zero plus nine. Confusion मत होगा आपको कि मैम लिख रही थी पहले नंबर फिर ज़ीरो, इसलिए मैंने यहाँ पे ज़ीरो आगे लिखा फिर लिखा दूसरा डिजिट। ज़ीरो का ज़ीरो कुछ नहीं है तो इसीलिए सीधा nine. Zero plus nine, zero is nothing, तो नाइन आंसर है क्योंकि इसके साथ कुछ भी ऐड नहीं हुआ। अब ऐसी ही प्रैक्टिस करते रहिए जब जब तक आपको ज़ीरो का कंसेप्ट आएगा। Thank you, have a nice day.